नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका fantastic nifty चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक स्मॉल कैप स्टॉक दिखाऊंगा जो अगले छह महीने में यहां से डबल होने का पोटेंशियल रखता है। डेली चार्ट, वीकली चार्ट दोनों में ही दमदार ब्रेकआउट के संकेत हैं और इस स्टॉक के बारे में इतनी सारी अच्छी अच्छी खबर है कि आपको बहुत पसंद आएगा। आरबीआई के साथ पार्टनरशिप किया है, आरबीआई के साथ काम कर रहा है ये स्टॉक और यहां पे दोस्तों जबरदस्त पोटेंशियल है, अगले छह महीने में डबल होने का दम रखता है। तो वीडियो को पूरा देखिए, ये smallcap stock आपको 100% पसंद आएगा। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा दोस्तों, चैनल पे बेहतरीन ऑफर है, Chowke Pe Chowka Offer. चार चार चीजें इस ऑफर में दोस्तों आपको मैं बिल्कुल फ्री में दे रहा हूं। Free Upstox account, free technical analysis course, free passive income course, free daily calls in Telegram, सब कुछ फ्री है आपके लिए, कोई चार्जेस नहीं है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के साथ आप upstox में फ्री में अकाउंट ओपन करें, बाकी सारी चीजें मेल पे आपको फ्री में भेज दिया जाएगा। और वो स्मॉल कैप है आपके लिए दोस्तों Intellect design arena. बस नाम देख के चले जाएंगे तो कुछ फायदा नहीं होगा। जो रिसर्च मैंने आपके लिए करके रखा है, जो पॉइंट आपको देना चाहता हूं, जो चार्ट दिखाना चाहता हूं, पांच मिनट का समय दीजिए, सब कुछ आपको समझा दूंगा। इनके बिजनेस को समझिए दोस्तों, ये एक्चुअल में एक सॉफ्टवेयर की कंपनी है, लेकिन बहुत ही छोटे सेक्टर में फोकस करता है और वो है बैंकिंग और फाइनेंशियल्स। आप देखिए, corporate banking, retail banking, central banking, treasury, insurance, e government solution. तो purely banking and financial sector में जो जो सॉफ्टवेयर, जो जो सर्विसेज चाहिए होता है, सिर्फ उतना ही करता है। फोकस्ड बिजनेस है और banking sector में, इंश्योरेंस सेक्टर में पोटेंशियल दोस्तों India में और वर्ल्ड वाइड हमेशा रहेगा, हम हर समय रहेगा। बैंकिंग तो कभी खत्म नहीं होगा, इंश्योरेंस कभी खत्म नहीं होगा, हमेशा चलता रहेगा और इनके लिए मार्केट बना हुआ रहेगा। मैं आपको इसका fundamental दिखाऊंगा, रिसर्च दिखाऊंगा, चार्ट दिखाऊंगा। तो तीन चीजें दिखाऊंगा। सबसे पहले fundamental को देखिए जल्दी से, सिर्फ 30 सेकंड में। 34 का पी रेशियो है, आरओसी है दोस्तों 21%, आरओई 21%। कर्जे का प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं है। 12,000 करोड़ के आसपास कंपनी है और सिर्फ 28 करोड़ का कर्जा। प्राइस टू बुक वैल्यू भी बहुत सस्ता है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत अच्छा है। 25 रुपए का ईपीएस है। और अगर आप पिछले साल के रिटर्न्स को देखें, रिजल्ट को देखें तो 26% के आसपास मार्जिन है। 100 करोड़ का मुनाफा किया है, highest ever quarterly net profit. Fundamentally दमदार है, कोई शक नहीं है। लेकिन इसमें खबर क्या है, खबरों का रिसर्च आपको दिखाऊंगा दोस्तों। सबसे पहले मैं बात करता हूं कि जिस सेक्टर में यह काम करता है उस सेक्टर का क्या फ्यूचर है। अगर सेक्टर अच्छा चलेगा तो ही तो स्टॉक अच्छा चलेगा, तो इसलिए सेक्टर का क्या फ्यूचर है, इसी के लिए दोस्तों मैंने कुछ रिसर्च रिपोर्ट ढूंढ के निकाल के रखा है। सबसे पहले डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म, इसका मार्केट दोस्तों 2028 तक जबरदस्त है। डिजिटल बैंकिंग आने वाले समय में ज्यादा पॉपुलर होगा।
आप नोटिस करिए, आप आजकल शायद बैंक में कम जाते हैं, इंटरनेट बैंकिंग मोबाइल एप्लीकेशन से ही ज्यादा करते हैं, यूपीआई इस्तेमाल करते हैं। तो यही सारी चीज दोस्तों डिजिटल बैंकिंग का हिस्सा है, और भी बहुत सारी है, ये मैंने बहुत ब्रॉडली कह दिया। तो ये सारी चीज दोस्तों आगे और भी पॉपुलर हो सकता है। तो जितनी भी कंपनियां digital banking solution software platform provide करता है उनके लिए फ्यूचर बहुत ही अच्छा है। यहां पे आप एक रिसर्च के एस्टिमेट को देखिए, 18.3% के सीएजीआर में ग्रो करेगा डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म बाय 2028। अगले 6 साल की बात हो रही है दोस्तों, 18% के सीएजीआर में ये सेक्टर ग्रो कर सकता है। तो आप समझ सकते हैं जो भी यहां पे काम करता है उनके लिए फ्यूचर बहुत ही शानदार है। इसके बाद दोस्तों मैं आ जाऊंगा Intellect design arena को क्या-क्या ऑर्डर्स मिला है, क्या-क्या क्लाइंट है। यहां तक वीडियो पसंद आया है तो प्लीज रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, बिल्कुल फ्री है, कोई चार्जेस नहीं है, कर लीजिए। रोजाना आपको अच्छे अच्छे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल मिलेगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें। सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि आरबीआई ने खुद Intellect design arena को चूज किया है उनके डिजिटल प्लेटफॉर्म को, अ, सर्विस करने के लिए। आरबीआई को भी तो डिजिटल काम च-, चाहिए, बैंकिंग के सॉफ्टवेयर चाहिए, बैंकिंग के प्लेटफॉर्म चाहिए, तो उसके लिए उन्होंने Intellect design arena को चूज किया है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, आरबीआई जैसी governing body intellect design arena को काम दे रहा है, मतलब इनके प्रोडक्ट और सर्विसेज बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आरबीआई आप समझ सकते हैं किसी ऐरे गैरे को काम तो नहीं देगा, तो इनको दिया है, मतलब इनके क्रेडिबिलिटी बहुत अच्छे हैं। इसके साथ साथ दोस्तों अपना स्टेट बैंक ऑफ India, इन्होंने भी दोस्तों Intellect design arena के सॉफ्टवेयर को लिया है, डिजिटल वेल्थ मैनेजमेंट का सॉफ्टवेयर, तो ये भी इनके लिए बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ दोस्तों आप देखें रिसोर्स बैंक, ये दोस्तों नॉर्वे, फिनलैंड, यूरोप में ये बैंक है, उन्होंने भी दोस्तों Intellect design arena से सॉफ्टवेयर लिया हुआ है। तो India में बड़े-बड़े बैंक्स ले रहा है, यूरोप में भी बड़े-बड़े इनके क्लाइंट है। इसके साथ एक और है दोस्तों, कुवैत में एक बैंक है, इन्होंने भी दोस्तों इनसे एक, अ, सॉफ्टवेयर लिया हुआ है जिसका नाम है आईजीटीबी। ये हमको इतना डिटेल्स में जानने की जरूरत है, मेरा कहने का मतलब है India में क्लाइंट है, यूरोप में क्लाइंट है, मिडिल ईस्टर्न एशिया में भी क्लाइंट है, तो सब जगह इनके क्लाइंट भरपूर फैले हुए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आपको मैं दिखाना चाहूंगा कि ये कंपनी जो है 300 मिलियन डॉलर का रन रेट करने में तुला हुआ है, मतलब इसकी तरफ उनका लक्ष्य है। तो यहां पे दोस्तों कंपनी काम कर रहा है 300 मिलियन डॉलर का रेवेन्यू, रन रेट मतलब रेवेन्यू, तो यहां पे ये जबरदस्त ये करने वाले हैं। तो आप इसे जरूर से देखिए, इस सेक्टर का पोटेंशियल बहुत अच्छा है, स्टॉक का भी पोटेंशियल बहुत अच्छा है। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये कंपनी 30% के ईपीएस ग्रोथ गाइडेंस रखता है, 30% EPS growth quarter to quarter, तो ये भी बहुत अच्छा है, अग्रेसिवली है। और अगर चार्ट देखेंगे, डेली चार्ट, वीकली चार्ट दोनों में ही ब्रेकआउट के संकेत, ये आपके सामने डेली चार्ट है। 850 में दोस्तों डबल टॉप लगा हुआ है, एक बार यहां पे टॉप नीचे गिरता है और उसके बाद यहां पे वापस आ जाता है।
दमदार ब्रेकआउट के संकेत है, बस ब्रेकआउट का इंतजार करें। साढ़े आठ सौ के ऊपर इसका ब्रेकआउट आएगा, वहां पे अगर आप लेंगे तो इसके लिए दोस्तों अगले छह महीने नौ महीने में अगर ये डबल भी हो जाए तो मैं तो आश्चर्य नहीं होऊंगा, क्योंकि इनके प्रोस्पेक्ट ही इतना अच्छा है। नीचे किस तरफ अगर आप स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहते हैं तो 620 630 का ये जो लाइन है यहाँ पे मेंटेन करें। अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस समझ में नहीं आती है, फ्री में सीखना है तो हमारे ऑफर को लीजिए, डिस्क्रिप्शन में ऑफर का लिंक है, सब कुछ फ्री है, कोर्स भी फ्री में मिल जाएगा। लेकिन इसे देखिएगा, वीकली चार्ट डेली चार्ट दोनों में ही ब्रेकआउट के संकेत है, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट बहुत दमदार है और यहाँ पे दोस्तों अगले छह से नौ महीने से छह से नौ महीने में यहां से बहुत ऊपर जाने के पोटेंशियल है। तो Intellect design arena जरूर से स्टडी करके देखिएगा, मुझे उम्मीद है आपको ये स्मॉल कैप बहुत पसंद आएगा। तो मुझे उम्मीद है आपने देख लिया है, समझ लिया है, Intellect design arena आपको पसंद भी आया है। अभी आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपके पास ये पहले से मौजूद है या फिर नहीं है, तो क्या वीडियो को देखने के बाद इसके बारे में सोचेंगे, देखेंगे, लेने के बारे में सोचेंगे। जो भी राय है लिखिएगा जरूर, तभी तो पता चलेगा कि आपकी राय क्या है, आपकी सोच क्या है। फिलहाल वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो लाइक करके एनकरेज कर दीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, उन्हें भी ये बढ़िया स्मॉल कैप देखने को मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, जैसे ही मैं वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफाई हो जाए। दोस्तों चैनल पे बेहतरीन ऑफर है, Chowke Pe Chowka Offer, चार चार चीजें इस ऑफर में आपको फ्री में मिल रहा है। Free Upstox account, free technical analysis course, free passive income course, free daily calls in Telegram. ये सारी चीजें आपके लिए फ्री है, कोई चार्जेस नहीं है। डिस्क्रिप्शन को चेक करें, ऑफर को अवेल करें। Thanks for watching the video दोस्तों, ख्याल रखें अपना। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो पे और तब तक के लिए नमस्कार।